हेलो कैस, वेलकम टुमा यूटूब चैनल, रितिक टेखनीकल सपोर्ट, इस वीडियो में हम बात करेंगे, अगर आप लोग टेकनो कंपनी का स्माटफोन यूस करते हैं, और उसमें अगर आपको ऑटोमेटिक रिस्टार्ट की प्रॉबलम आती है, आपका जो टेकनो का फोन ह वो automatic ही restart हो जाता है और आप यह problem को ठीक करना चाहते है तो इसका क्या तरीका है वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे ठीक है वीडियो start करने से पहले आप लोग हमारे YouTube चैनल को subscribe कर लिजेगा बिलक इक उनको प्रेस कर लेना है तो दीखे यह simple सा एक method आपको यहाँ पे use करना है जिससे आप यह problem को 100% ठीक कर सकते ठीक है तो first of all आप अपने techno phone की settings में जाईएगा और यहाँ पे आपको click करना होगा search बार पे और यहाँ पे आप लोग search करिएगा reset ठीक है जैसे ही आप लोग reset search करेंगे आपको यहाँ पे एक option में लेगा reset phone का इस पे click करिए click करने के बाद आपको आपके techno phone का जो all settings होता है उस पे click करना होगा और आपको आपके techno के phone का जो all settings होता है उसे reset करना है ठीक है इसमें होगा क्या जो भी गलत activity की वज़ा से आपको यह problem आ रही थी सब कुछ default हो जाएगा और आपकी यह problem भी ठीक हो जाएगी और all settings को reset करने से आपका techno phone का कोई भी data delete नहीं होगा तो आपको निश्चिंत रहना है ठीक है अगर आपका कोई भी doubt रहेगा तो आप लोग हमें whatsapp कर लीजेगा मिलते हैं next video में जै मातादी